भारत-श्रीलंका टेस्ट सीरीज खत्म हो चुकी है और अब टीम इंडिया जून से पहले कोई भी अंतर्राष्ट्रीय मैच नहीं खेलने वाली। इसका सिर्फ एक ही मतलब है कि अब वक्त हो गया है IPL 2022 का। दो नई टीमों और नए फॉर्मेट के साथ नए सीजन की शुरुआत 26 मार्च से होगी। 2 महीने से ज्यादा वक्त तक चलने वाले इस सीजन में सिर्फ फॉर्मेट और टीमों की शक्ल सूरत में ही बदलाव नहीं हुआ है, बल्कि कुछ नियम भी बदल गए हैं। क्या बदलाव हुआ है बताएंगे आपको इस वीडियो में। नमस्कार, मैं हूं प्रशांत भारद्वाज। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड BCCI ने नए सीजन को और भी बेहतर बनाने के लिए डिसीजन रिव्यू सिस्टम यानी कि DRS की संख्या बढ़ा दी है। ये पहला बदलाव है। साथ ही कोरोना वायरस संक्रमण यानी कोविड-19 के वजह से मैच न हो पाने की स्थिति में नतीजे का फैसला कैसे होगा, इसकी भी जानकारी दे दी है। BCCI इस बार टूर्नामेंट का आयोजन पूरी तरह से भारत में ही कर रही है। देश में कोरोना की स्थिति में सुधार होने के बावजूद किसी तरह का खतरा मोल न लेते हुए बोर्ड ने महाराष्ट्र में ही टूर्नामेंट के लीग स्टेज के 70 मुकाबलों के आयोजन कराने का फैसला किया है। वहीं प्लेऑफ और फाइनल के 4 मैचों का वेन्यू अभी तक तय नहीं किया गया है, लेकिन जो तय हो गए हैं वो हैं नियमों में होने वाले कुछ बदलाव, जिन्हें टूर्नामेंट शुरू होने से पहले आपके लिए जानना बेहद जरूरी है। क्रिकबज की रिपोर्ट की माने तो BCCI ने सभी टीमों को प्लेइंग कंडीशंस यानी कि खेल की परिस्थिति, इसमें सबसे अहम है कोरोना के कारण टीम के मैच के लिए न उतर पाने की स्थिति। BCCI ने इसमें एक बड़ा बदलाव किया है, जिसके मुताबिक अगर कोरोना के कारण मैच के लिए 12 खिलाड़ियों, जिसमें से कि 7 भारतीय होने चाहिए, और एक सब्स्टिट्यूट के साथ कोई टीम उतर पाने में असमर्थ होती है तो BCCI अपने विवेकानुसार सीजन के बीच में मैच को दोबारा आयोजित करने का प्रयास करेगी। अगर यह भी संभव नहीं हो पाता है तो इस मामले को IPL की टेक्निकल कमेटी के पास भेज दिया जाएगा, जिसका फैसला अंतिम और मान्य होगा। ये बदलाव इसलिए भी अहम है क्योंकि पहले कोरोना की वजह से ऐसी स्थिति बनने पर और मैच का दोबारा आयोजन संभव न हो पाने की स्थिति में उस टीम को हारा हुआ माना जाता और विरोधी टीम को 2 पॉइंट्स मिल जाते। इसके अलावा DRS को लेकर भी कुछ बदलाव किए गए हैं। अब हर पारी में टीमों को एक की बजाय 2 रिव्यू मिलेंगे। वहीं BCCI ने मैरिलबोन क्रिकेट क्लब की ओर से हाल ही में कैच के नियम में बदलाव को लागू करने का भी फैसला किया है। इस बदलाव के तहत अगर कोई भी बल्लेबाज कैच आउट होता है तो स्ट्राइक बदली हुई नहीं मानी जाएगी और नया बल्लेबाज ही स्ट्राइक पर आएगा। हालांकि अगर कैच ओवर की आखिरी गेंद पर होता है तो स्ट्राइक बदली जाएगी। और इतना ही नहीं, अब प्लेऑफ और फाइनल में टाई ब्रेकर को लेकर भी नियम बदल दिया गया है।
अगर किसी प्लेऑफ या फाइनल मुकाबले में मैच टाई होने के बाद सुपर ओवर नहीं हो पाता है या फिर एक सुपर ओवर के बाद जरूरत पड़ने पर अगला सुपर ओवर नहीं हो पाता है, तो विजेता का फैसला लीग स्टेज में दोनों टीमों के स्थान के आधार पर किया जाएगा। जो टीम लीग स्टेज में विरोधी से ऊपर रही होगी उसे ही विनर मान लिया जाएगा। तो ये थे आईपीएल के नए सीजन के बिल्कुल नए नियम। हमारी इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कमेंट शेयर जरूर कर दें। साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलेंगे आपसे किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।